Hello friends, welcome back my new YouTube channel. आज हम बनाने वाले हैं jeera aloo. आपने jeera aloo तो बहुत खाए होंगे एक बार, लेकिन एक बार ये वाले jeera aloo भी ज़रूर ट्राई करें फ्रेंड्स। चलिए शुरू करते हैं बनाना। इसके लिए सबसे पहले हम लेंगे छोटे छोटे बॉयल आलू। अगर फ्रेंड्स छोटे नहीं हैं तो आप बड़े लेंगे, लेकिन उसे बीच में से कट कर लें। नेक्स्ट हमने लिया है धनिया पत्ती, अदरक, लहसुन। लास्ट फ्रेंड्स हमने ली है जो अचार वाली मोटी मिर्च होती है वो। आप हरी मिर्च भी ले सकते हैं फ्रेंड्स, मैंने मोटी मिर्च ली है, उसको इस तरीके से चॉप कर लिया है। अब चलिए फ्रेंड्स, अब हम इसको धनिया को छोड़ के सबको हम पहले अदरक कूटने वाली में कूट लेंगे। फ्रेंड्स मैंने इसमें करी है, आप चाहो तो अपने मिक्सर जार में भी ग्राइंड कर सकते हैं। हमारा पेस्ट रेडी है फ्रेंड्स, चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम गैस का फ्लेम ऑन करेंगे। हमने कढ़ाई रखी है फ्रेंड्स। नेक्स्ट इसमें चार बड़ा चम्मच हमने डाला है तेल फ्रेंड्स। इसको अच्छे से गर्म होने देंगे फ्रेंड्स। हमारा तेल अच्छे से गर्म हो गया है। इसमें फ्रेंड्स हमने लिया है दो बड़ा चम्मच जीरा। फ्रेंड्स jeera aloo है इसलिए हमने जीरा लिया है ज़्यादा। अब फ्रेंड्स जीरा चटक गया है। अब हम इसमें अपने जो बॉयल आलू हैं उनको डालकर अच्छे से पकाएंगे। फ्रेंड्स इन्हें तब तक पकाना है जब तक इन पर एक गोल्डन लेयर नहीं आ जाए जब तक। अब इन्हें ढक देंगे पाँच से छः मिनट के लिए फ्रेंड्स, चला के इसी तरीके से। अब हम इसे फ्रेंड्स इसे बीच बीच में ऐसे ही चलाते रहें। हमारे jeera aloo बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे फ्रेंड्स, आप ज़रूर ट्राई करना। ऐसी भी अब
फ्रेंड्स हमने लिया है हल्दी पाउडर, इसे भी डालकर अच्छे से हम मिक्स कर देंगे आलूओं को और इन्हें पकने देंगे। अब फ्रेंड्स नेक्स्ट हम डालेंगे नमक स्वाद अनुसार।
फ्रेंड्स हम इसको भी अच्छे से मिक्स करके छोड़ देंगे। अब फ्रेंड्स इसको हम दो, अब देखिए हमारे आलूओं पे एक अच्छी लेयर आ गई है। अब हमने जो इसमें मिश्रण बना, जो हमने पेस्ट बनाया था उसको डाल देंगे। फ्रेंड्स ऐसे चलाकर हम तीन, तीन से चार मिनट इसे पकने रख देंगे।
फ्रेंड्स अब हम इसको इसी तरीके से सौटे करके इन्हें पकने देंगे तीन से चार मिनट के लिए। बीच बीच में चलाते रहें फ्रेंड्स।
फ्रेंड्स jeera aloo रेडी है। अब हम गैस का फ्लेम को बंद कर देंगे। अब फ्रेंड्स हम डालेंगे एक चम्मच लेमन जूस, नींबू का रस। अब उसको डाल के अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे। फ्रेंड्स इनमें धनिया डालेंगे अब हम ऊपर से, बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट लाने के लिए। अब हम इसको मिक्स करके इसे सर्व करेंगे। फ्रेंड्स हमारे jeera aloo रेडी हैं। फ्रेंड्स आप इसे रोटी से खाओ, पराठे से खाओ या फिर इसको रूखा भी खाओ, लेकिन जो बहुत टेस्टी है, सबको घर में ज़रूर पसंद आएगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसे LIKE करें, कमेंट करें और हाँ, आप अगर मेरे चैनल पर न्यू हो तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you, thank you for watching me.